बच्चों, welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, आज हम आपकी कक्षा पांचवी की hindi की पाठ्य पुस्तक झिलमिल के पाठ तेरह धरोहर का अभ्यास करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आइए शब्दों के अर्थ जानें। यह है अनायास। अनायास का अर्थ होता है एकाएक, मतलब अचानक। आकर्षित, आकर्षित का अर्थ है लगाव होना। जीवंत मतलब जीता जागता। पांडुलिपि, पांडुलिपि होता है हाथ से लिखी हुई कोई रचना। पुरस्कृत, पुरस्कृत का अर्थ है जिसे पुरस्कार मिला हो। और प्रतिकृति क्या होती है? प्रतिकृति होती है मूर्ति अथवा चित्र। जैसा धरोहर संग्रहालय के रसोई घर में दूध मत्ती, बाजरा कूटती, अनाज पीसती और चूल्हे पर रोटी सेकती महिलाओं की प्रतिकृतियां दिखाई हुई है ना। ये देखो बच्चों, ये देखो, ये क्या है? प्रतिकृति। और ये भी क्या है? प्रतिकृति, मूर्ति है ना। इन्हें हम प्रतिकृतियां कहते हैं। तो चलो अगला देखते हैं वात्सल्य। वात्सल्य क्या होता है? संतान के प्रति प्रेम, ठीक है। शताब्दी, शताब्दी का अर्थ है सौ वर्षों का समूह। और संग्रहालय क्या होता है? इसे तो हमने पाठ में पढ़ा था ना, और पाठ पढ़ाने से पूर्व मैंने आपको समझाया भी था। संग्रहालय का अर्थ होता है वस्तुओं को संग्रह करने का स्थान। ये हमारे शब्दार्थ हो गए कंप्लीट। अब हम करेंगे प्रश्न उत्तर। देखिए, सबसे पहला प्रश्न नंबर क, धरोहर संग्रहालय कहाँ स्थित है? बताओ कहाँ स्थित है? वेरी गुड, कुरुक्षेत्र जिले में स्थित है। हरियाणा प्रदेश के कुरुक्षेत्र जिले में स्थित है। तो लिखेंगे हम, धरोहर संग्रहालय हरियाणा प्रदेश के कुरुक्षेत्र जिले में स्थित है। देखो अगला प्रश्न है नंबर ख, संग्रहालय में कौन कौन सी झांकियां देखने को मिलती हैं? देखिए बच्चों, इसका प्रश्न हमें पाठ के पहले पेज पर ही मिलता है। देखो यहाँ पर पेज नंबर बयासी पर, इस संग्रहालय में हरियाणा प्रदेश के रहन सहन, खान पान, पहनावा, मेले, त्योहार और रीति रिवाज की संपूर्ण झांकी देखी जा सकती है। तो यही हमारा उत्तर है। देखो यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। इसको किस तरीके से हम लिखेंगे?
क्योंकि देखो प्रश्न में क्या है, देखने को मिलती है, तो हमें प्रश्न के तरीके से ही उत्तर लिखना होता है। तो हम क्या लिखेंगे, देखो इस तरीके से लिखेंगे, संग्रहालय में हरियाणा प्रदेश के रहन सहन, खान पान, पहनावा, मेले, त्योहार और रीति रिवाज की संपूर्ण झांकियां देखने को मिलती हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखो नंबर ग्यारह, हरियाणा की एक विशेषता दूध दही का खाना है। इस संस्कृति को संग्रहालय में किस तरह से दर्शाया गया है बताओ? वहाँ के रसोई घर से, है ना। वहाँ के रसोई घर में क्या है कि वहाँ पर देसी घी की महक महसूस की जा सकती है और प्रतिकृतियाँ भी है कई महिलाओं की। देखो पेज नंबर चौरासी पर ये दिया हुआ है ना कि देसा में देश हरियाणा जित दूध दही का खाना, यह उक्ति संग्रहालय के रसोई घर को देखकर सार्थक हो जाती है। तो देखो ये तो मैंने बताया था आपको देसी घी की महक के बारे में, और क्या कि दूध मस्ती, बाजरा कूटती, अनाज पीसती तथा चूल्हे पर रोटियां सेकती महिलाओं की प्रतिकृतियां इस रसोई को सजीव बना देती हैं। रसोई में हारी, बिलोनी, घीलड़ी, बोहिया आदि अनेक बर्तन रखे गए हैं। तो इसी को हमें प्रश्न के उत्तर में लिखना है। देखो किस तरीके से लिखेंगे। इस संस्कृति को संग्रहालय के रसोई घर में दर्शाया गया है। यहाँ दूध मथती, बाजरा कूटती, अनाज पीसती व चूल्हे पर रोटियां सेकती महिलाओं की प्रतिकृतियां एवं रसोई घर में रखे हारी, बिलोनी, घीलड़ी, बोहिया आदि बर्तन इस संस्कृति को दर्शाते हैं। चलो अगला प्रश्न, हरियाणा की रसोई की क्या-क्या विशेषताएं बताई गई हैं? देखो संग्रहालय में जो रसोई घर है उसकी जो जो विशेषताएं बताई गई है वही हरियाणा की रसोई घर की है, क्योंकि उसमें हरियाणा की रसोई घर को ही दर्शाया गया है, है ना बच्चों। तो हमें उत्तर इसी पेज से लेना है, पेज नंबर चौरासी से, यहीं से हमें अपना उत्तर मिलेगा, पर उसे हमें लिखना कैसे है ये देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर हरियाणा के रसोई घर के बारे में पूछा गया है तो हम उसी तरीके से लिखेंगे। देखिए नंबर वन, हरियाणा के रसोई घर में देसी घी की महक आती है। नंबर दो, यहाँ दूध मथती, बाजरा कूटती, अनाज पीसती व चूल्हे पर रोटियां सेकती महिलाएं नजर आती हैं। और नंबर तीन, यहाँ के रसोई घर में हारी, बिलोनी, घीलड़ी, बोहिया आदि बर्तन रखे होते हैं, है ना। ये हैं हरियाणा के रसोई घर की विशेषताएं। चलो अगला प्रश्न, बावन कली के दामन की क्या विशेषताएं हैं? क्या विशेषताएं थी, याद करो। वेरी गुड। एक तो उसका वजन पंद्रह किलो और दूसरा उसको दोनों तरफ से पहना जा सकता है, है ना। तो देखो हम लिखेंगे इसका वजन पंद्रह किलो है और इसे दोनों तरफ से पहना जा सकता है। ये हमारे प्रश्न उत्तर भी हो गए। आज के लिए बच्चों इतना ही काफ़ी है। आगे का अभ्यास अगली वीडियो में करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए बाय बच्चों।